हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल टॉफ फेमस विट में आज हम बात करेंगे टॉफ फाइब प्लेसेस टु विजर्जन डैली यानि की दिल्ली में घूमने लायक फेमस जगहों के आज हम बात करेंगे ऐसी जगह जहां आप अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और अपनी लव के साथ जा चैसकते हैं। जैसा कि सबही जानते हैं दिल्ली एक यह बहुत ही खूपशूरत सहर हैं जहां गूमने लायक बहुत सी जगह हैं। से ही number one place की बात करें वो है हुमायू टॉम हुमायू टॉम डैली में ही स्थित है हुमायू टॉम की बात करें तो ये सुबें च्जे बज您 स 110-6 बजे तक खुला रहता है इसकी location की बात की जाए तो ये हज्यत निजामुंदीन ओलिया दरगा के पास ही निजाम उद्दिन एस्ट में ही परता है यहां की टिकट फेयर की बात करें तो यहां जाने के लिए आपको 35 रुपे पर परसंदेना होगा और अगर कोई बच्चा आपके साथ जो कि अंडर 15 है उसके लिए यहां जाना फ्री होता है हुमायू टॉम की बाहर का बगीचा देखने में बहुती सुंदर है क्योंकि भारत में बनाया गया सबसे पहला ये बागों के बीच में बनाया गया मकबरा है हुमायू टॉम की सुन्दरता बहुत ही खास है यहां के आसपास फैले लंबे बाग यहां की खुबसूरती और बढ़ा देते हैं और अगर आप नेचर लवर है तो यहां आपके लिए आना बेहदी खास हो सकता है हमारा सेकंड फेमस प्लेस है भारत दर्शन पार्ग यह भारत दर्शन पार्ग सुबह 10 बजे से साम 10 बजे तक खुला होता है भारत दर्शन पार्ग में आपको टूटल 21 ऐसे प्लेसिस मिल जाएंगे जो की भारत की अलग-अलग सहरो और स्टेट से सम्बंदित हैं यहां पार्ची का स्टूप हो याहो खजराओं का मंदिर हवा महल सभी एक साथ आपको यहां पे देखने को मिलते हैं अगर दर्शन पार्ग की लोकेशन की बात करें तो यह आपको दिल्ली के पंजाबी बाग में रिंग रोड के पास जेजे कॉलनी मोती नगर में यह लोकेशन आपको मिल जाएगी भारत दर्शन पार्ग के फेयर की बात करें तो यहां आपको आने के लिए 50 रुपे पर परसंदेना होगा 12 साल से बड़ी बच्चों के 25 रुपे आपको यहां पेक करने होंगे और मंडी को यह पार्ग बंद रहता है मारा थर्ड प्लेस है सुन्दर न अगर में ही आपको डैली में रिसीव हो जाएगा यहां आप अपनी फैमिली के साथ पिकनिक मनाने या अपने किसी फ्रेंट के साथ डेट पे भी आ सकते हैं अगर आप नेचर लवर है तो आपके लिए बहुत ही खास प्लेस हो सकता है सुन्दर नर्सरी में आने का एंट्र फेर 50 रुपे है और बच्चों के लिए आपको 25 रुपे पे करने होंगे इसके साथ इस पार्क में पिकनिक भी अलाओ है आप यहां पे आके पिकनिक भी कर सकते हैं हमारा फूर्थ प्लेस है कुतोब मिनार जैसा कि सभी जानते हैं कुतोब मिनार 73 मीटर एक लंबी मिनार है कुतोब मिनार के आसपास खंबो में की गई ये कलागर्दिया देखने में बेहदी खास हैं जैसा कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं कितने ही प्यारी तरीके से उन्हें भारती कला का परदर्शन यहां पे देखने को मिलता है यहां जाने की टाइमिंग सुबे 7 बजे स से रात 10 बजे तक है परन्तु यह साम को पांच बजे से साथ बजे तक टू आर्स के लिए बंद भी रहता है कुतोब मिनार में एंट्रीफी 35 रुपे पर परसन है और 15 साल से छोटे बच्चों के लिए यहां का फियर फ्री रहता है कुतोब मिनार का नाइट व्यू बहुत पहली मस्जित है हमारा फिफ्ट बेस्ट प्लेस है नैशनल क्राफ्ट म्यूजियम यानि कि अगर आप कला प्रेमी है तो आप के रिए बेहती खास जगा है यहां आप सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक जा सकते हैं यहां की लोकेशन की बात की जाए तो यह लोकेशन आपको बहरो मार्क परगती मैदान नई दिल्ली में मिल जाएगी नैशनल क्राफ्ट म्यूजियम का टिकट फियर 20 रुपीज पर परसन है यहां म्यूजियम के अंदर आपको धातु के दीपग, कांसिय, बैंबो क्राफ्ट, कपड़े, स्टैचू, वुड क्राफ्ट, आदिवासी चित्र और एक लाइब्रेरी, एक लाब, एक औरिटोरियम भी आपको मिल जाएगा इसके साथ ही आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा जिसमें हमने दिल्ली की बेहत खुबसूरत जगहों की बात की है जहां आप अपनी फैमली और फ्रेंट के साथ पिकनिक और डेट पे भी जा सकते हैं इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट जरूर करें थैंक्यू पर वाचिंग